अपना कल्चर, अपना चैनल।
नमस्कार, स्वागत है आप सबका MHARI MATTI MHARE LOG में। आज हमारे साथ जो कलाकार हैं वो बड़े विलक्षण प्रतिभा के धनी हैं। उन्होंने Haryanvi फिल्मों में कहीं कला निर्देशन किया, कहीं गीत लिखे, कहीं संवाद लिखे और अभिनय में तो कमाल किया है। जी हाँ, आज हमारे साथ हैं JANARDAN SHARMA जी। तो आइए प्रोग्राम शुरू करने से पहले जान लेते हैं शर्मा जी के बारे में।
हरियाणा के मशहूर गीतकार, गायक और अभिनेता श्री JANARDAN SHARMA जी का जन्म 7 अप्रैल 1946 को दादरी के पास गांव बंधवाना में हुआ। आरंभिक शिक्षा गांव से शुरू कर हाई स्कूल और कॉलेज की शिक्षा उन्होंने जींद से पूरी की और उसके बाद स्नातकोत्तर शिक्षा कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से प्राप्त की। इसी दौरान 1973 में उन्हें कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय में तत्कालीन राज्यपाल द्वारा बेस्ट ऑलराउंडर आर्टिस्ट का अवार्ड देकर सम्मानित किया गया। Haryanvi film छैल गैला जांगी, छैल गाबरू, गुलाबो, म्हारी धरती म्हारी माँ, पिंगला भरतरी, चांद चकोरी, कर्म और तेरा मेरा वादा जैसी अनेकों Haryanvi फिल्मों में काम कर चुके श्री JANARDAN SHARMA जी को हरियाणा सरकार द्वारा Devi Shankar Prabhakar life time achievement award से भी सम्मानित किया गया है। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के युवा कल्याण विभाग में लंबे समय तक कार्यरत रहने के बाद वो बतौर निदेशक युवा कल्याण विभाग सेवानिवृत्त हुए और आजकल गुरुग्राम स्टेट यूनिवर्सिटी में बतौर सलाहकार युवा कल्याण विभाग कार्यरत हैं।
सर नमस्कार।
नमस्कार।
सर, आपकी बहुत सारी विधाएं हैं, तो पहले लेकिन मैं बात करूंगा आपकी अभिनय से। आप में एक अभिनय की कला है, ये आपने खुद पहली बार कब पहचाना था?
हरविंदर जी, जो कला की प्रतिभा है, देखिए पहचान में तो ये तभी आती है जब थोड़ा सा आदमी या बच्चा होश संभालता है। वैसे मुझे मेरी माता ने, मेरे पिता ने और जो बताया वो ये है कि जब मैं तीन साल या ढाई तीन साल का हूँगा, जब मेरा नाम श्री कृष्ण था, और एक मेरी ताई हुआ करती मजीदन मोहम्मडन, उसकी दो बेटियां थी मनीरी और कबीरी, और मेरी माँ और मेरी बड़ी सिस्टर और मेरे से छोटी ये और मेरे फादर, मतलब ये एक ऐसा ग्रुप था, चाहे तीज हो, चाहे गंगा नहान हो, चाहे सकरात हो, कोई भी हो, फागण के महीने में, सावन के महीने में, इनका एक ऐसा ग्रुप था जो गाने में एक्सपर्ट था, फोक, not classical या इस तरह के फोक गाने में एक्सपर्ट था, नाचने में एक्सपर्ट था।
अच्छा, ओके, अच्छा, हम्म, ओहो, हम्म,
और जो मेरी ताई मजीदन थी वो कहा करती थी किसनिया नाच के दिखा दे।
अच्छा,
और उस वक्त से लेके आज तक भी, क्योंकि पीछे भी हुआ था, उस वक्त से लेके आज तक नृत्य की विधा में कह लो, गायन की विधा में, लेकिन फोक और थिएटर के बाद में, तो नृत्य और जो गायन की विधा है, ये मुझे अपनी माँ, बड़ी बहन और वो ताई मस्जिदन और विशेषकर हमारे पिताजी, क्योंकि मनोहर लाल जी मेरे फादर, रियल फादर, बाकी मैं ताऊ के उस नाम पे हूँ, तो वो ढोलक भी बजाते थे और गाते भी थे।
हम्म, ओह,
और at a time multi dimensional activity थी उनकी।
अच्छा,
हलवाई का काम करते थे, दुकान थी, मंदिर में ज्योतिष किया करते थे और अनपढ़ थे, फेरे करवाना और इस तरह का जो हमारे ट्रेडिशंस हैं, सनातनी ट्रेडिशन, वो करवाते थे और ऊंट रखते थे गांव में, हल खेती करते थे,
वाह, हम्म, वाह, कमाल है कि एक तरफ वो खेती कर रहे थे, एक तरफ वो मंदिर में पूजन वाले काम में थे, फिर वो मिठाइयाँ भी बना रहे थे, सब मतलब भले काम, कितने भले काम है।
दुकान, हाँ,
और उसके साथ साथ आप कह रहे हैं कि बहुत सारी कलाओं में भी उनका वो पारखी थे या
गायन और बजाना, ये ढोलक, ये उनका विशेष वो
पारंगत थे। कमाल था ये तो, ये है ना। और वो भी आप आपने बताया वो जो ताई थी, उन्होंने भी आपको पहचान, नाम से पहचाना था, आपके लक्षणों से पहचाना था?
ये तो देखिए उस वक्त मेरा नाम किशनिया कह लो, मेरे लक्षण कुछ ऐसे, क्योंकि पारिवारिक जो पृष्ठभूमि थी ना, उसमें से मैं निकल के आया था।
छोटे से फिर आप किशनिया कहती थी। ये सिर्फ पृष्ठभूमि नहीं लगता, मुझे लगता है ये तो डीएनए में ट्रांसफर हो रहा है।
बस पृष्ठभूमि बिल्कुल सही कह रहे हैं आप,
जैसी, हाँ, जैसी सी फैक्ट्री है, प्रोडक्ट उसा ही है। तो आपकी हरकतें जो इस अब तक भी ऐसी कमाल की हैं, तो वे जब नन्हे मुन्ने होंगे तो मुझे लग रहा कि आपके वो लक्षणों को ही देख के वो नाम किशनिया पड़ा होगा आपका।
ये सही कह रहे हैं आप, बिल्कुल सही।
जी, तो पहली बार मंचीय कोई अभिनय या कला का कोई भी काम आपने किया था, वो कोई याद आप?
मैं बचपन में जींद आ गया था, मेरी बुआ जी आई थी यहाँ पे, ब्याही हुई, तो तीसरी में हूँ गया, चौथी में, जब हमारे स्कूल में डे का तो मुझे मालूम शायद शनिवार का दिन हुआ करता होगा, उसमें एक सांस्कृतिक सभा हुआ करती, उसमें मेरे को टीचर जो है ना वो उस वक्त क्या किया करता, तो मैं गले से तो बीन बजाया करता, और जो आज भी मुंह से मैं ढोलक तबला बजा लेता हूँ, और हाइफा के मंच पे मैंने बजाया भी, दिखाया भी है, तो ये मैं बजा लेता हूँ।
अच्छा, अच्छा, ओके।
तो उस वक्त तीसरी या चौथी क्लास में मेरे को मंच पे लाने वाले मेरे टीचर्स।
आपका जो ये मंच का एक अनुभव रहा, ये कमाल ही रहा है कि मैं दर्शकों को बता दूं कि उन्नीस सौ बहत्तर में स्पेशल एक संध्या, एक शाम का प्रोग्राम JANARDAN SHARMA जी के नाम पर हुआ था। मुझे लगता है कि शायद उसके बाद भी किसी एक ही कलाकार का पूरा प्रोग्राम उसी की ही कला पर डिपेंड हो, ऐसा प्रोग्राम शायद नहीं हुआ है, जैसे जहाँ तक हमें ज्ञान है। ये पहली बार किसी विश्वविद्यालय में शर्मा जी के नाम पे हुआ था। सर, उस प्रोग्राम में हाईलाइट कुछ शेयर करना चाहें?
बिल्कुल हरविंदर जी, ये बात है उन्नीस फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर की।
मैंने सत्तर में मैं यहाँ से जींद गवर्नमेंट कॉलेज से पास आउट करके ग्रेजुएशन करके गया था, तो एडमिशन लिया था मैंने वहाँ। और 1970 में जाते ही मुझे बहुत गुणी प्रोफेसर मिले और उन गुणी प्रोफेसर में सबसे जो अहम नाम है वो डॉक्टर हिम्मत सिंह सिन्हा। उस वक्त फिलोसफी से मैंने एमए किया। मैं गया तो था ये अपना इसमें जर्नलिज्म में करने के लिए, लेकिन एडमिशन नहीं मिला तो मैंने फिलोसफी में एमए लिया। उस वक्त डॉक्टर हिम्मत सिंह सिन्हा, महेंद्र प्रताप चांद, एसपी तफ्ता जी, आईसी मित्तल जी और भी कोई 10-15 लोग, और हाँ मैं भूल गया आरपी हुड्डा जी जो वहाँ वाइस चांसलर भी रहे और यहाँ यहाँ अपने यहाँ भी।
हम्म, यहाँ भी। तो वो आपके उस ज़माने में टीचर थे?
ये उस वक्त टीचर भी थे, ये पीएचडी भी कर रहे थे और पढ़ाते भी थे। तो 1972 में उस वक्त एक प्रोग्राम किया था कि भाई एड फंड, जवान एड फंड के नाम से प्रोग्राम करके कुछ फंड इकट्ठा किया जाए।
जी।
और उस वक्त फिर कहने लगे भाई इसमें क्या प्रोग्राम हो, तो एसपी तफ्ता जी और विशेषकर हिम्मत सिंह सिन्हा जी और क्या नाम, मेरा नाम आया भी किसके नाम से करें, स्टूडेंट के नाम से करनी चाहिए। तो आरपी हुड्डा जी ने कहा कि जनार्दन के नाम से होगी। और मेरा नाम लेते ही सभी टोटली एक स्वर में कहने लगे यस, ये नाइट जनार्दन नाइट के नाम से होगी, शाम जनार्दन होगी।
वाह, बहुत बड़ी बात थी कि एक स्टूडेंट होते हुए नाते शाम ए जनार्दन उस जब
तो स्टूडेंट होते हुए शाम जनार्दन, उससे पहले किसी स्टूडेंट को इतना सम्मान मदर यूनिवर्सिटी में नहीं मिला था। और विशेष बात यह थी कि उस प्रोग्राम में उस वक्त के स्वर्गीय बी एन चक्रवर्ती जी गवर्नर हुआ करते, वो आए थे और उन्होंने मुझे अवार्ड किया था।
चक्रवर्ती,
और हमारे एस के दत्ता जी वाइस चांसलर हुआ करते और उन्होंने मेरे को नाम दिया था जोड़ी, जोड़ी।
वाह, जॉर्डी, ओके,
जब से पूरे अभी भी ये, हाँ मेरे को जोड़ी बोलते हैं, <laughs> रघु भाई भी जोड़ी कहते हैं, सारे तकरीबन जो फिल्मी जो मेरा फील्ड है या टीचर्स मेरा जो फील्ड है उसमें सभी मेरे को जोड़ी के नाम से ज़्यादा जानते हैं।
यो यो है।
अभी मैं लिखता हूँ कई बार तो, तो उस वक्त वीसी सर ने मेरे को ये जोड़ी नाम दिया था। तो ये छोटी सी कहानी है इसकी।
बहुत अच्छी कहानी है आपके छात्र जीवन की, बहुत बड़ी अचीवमेंट की कहानी है। और अभी JANARDAN SHARMA जी, जिनको जॉर्डी के नाम से भी जानते थे, इनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है हरियाणवी सिनेमा में और आजकल एक संस्था भी इन लोगों ने बनाई है, उसको भी ये हेड कर रहे हैं। सर, आपका फिल्मों में बहुत बड़ा रोल रहा है, खासकर हरियाणवी फिल्मों में। ये फिल्मों के प्रति रुझान कब शुरू हुआ था?
फिल्मों के प्रति जो रुझान मेरा हुआ, मुझे पृष्ठभूमि या डीएनए में जैसे आपने, उससे ये सारी कलाएं कुछ मिली हुई थी, कुछ उस परमपिता परमात्मा का सर पे हाथ था, उनका आशीर्वाद था, कुछ घर का। तो उससे पहले जो मेरा थिएटर का जो फील्ड था ना, उसमें मैंने वो तो अभी तक कुल मिला के 21-22 प्लेज किए हैं, दो इंग्लिश प्ले भी किए हैं।
जी,
तो एक छोटा सा मेरे को याद आ रहा है, तो टीचर्स डे था ये कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की बात है।
जी,
वाइस चांसलर सर हमारे चीफ गेस्ट थे, इंग्लिश प्ले हो रहा था, मैं चांसलर का रोल कर रहा था और मिस्टर वीरेंद्र करनाल के, जो मेरे ख्याल से जस्टिस रिटायर हुए हैं, सेशन जज रिटायर हुए हैं, वो उनके साथ मैंने किया था। तो कोई पाँच छः लाइन का इंग्लिश डायलॉग था और पता नहीं क्या दिमाग में कहीं कंसंट्रेट नहीं कर पाया मैं, और वो मैं डायलॉग भूल गया।
अच्छा, जो असली लाइन थी वो भूल गए।
जो हाँ असली लाइन क्या डायलॉग भूल गया, शुरू का एक सेंटेंस और लास्ट का पता नहीं कैसे याद आया और बीच का सब साफ हो गया दिमाग से।
वो स्थिति को कैसे संभाला आपने?
हाँ। मैं मैं वही बता रहा हूँ। Milord, this is not tolerable to in connection with the king the Krishna Mala Kru Katamana East Bala Khantu ko na Santu ko da ema to कौन सी परक रे यहाँ से हाँ तो करा in connection with the king,
The king,
in connection with the king, this should not be tolerated.
आड़े जोड़े ले गए।
ये स्टार्ट का याद रहा और बीच का बिल्कुल साफ हो गया। और in connection with the king, ये पता नहीं कैसे दिमाग, ये लास्ट में उसको क्यों दे दिया मैंने किंग को।
ओके, और तो फिर तालीबाजी होंगी।
गजब का मैं कहता हूँ ये इंग्लिश। फिर बाद में वाइस चांसलर सर जब प्ले ख़त्म हुआ और ओवर हुआ सारा शो, वीसी सर ने मुझे बुला, मेरे को बहुत ही प्यार करते थे, बंगाली थे, हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस रिटायर्ड थे, वो वाइस चांसलर थे, बी एन चक्रवर्ती जब उस गवर्नर थे।
हम्म,
तो उन्होंने मेरे को बार, Janardan my dear जोड़ी, fantastic, you spoken a very beautiful English.
कैसी अंग्रेजी बोल,
मुझे नहीं पता मैं क्या बोल के आया यार क्या नहीं आया, लेकिन उस वक्त उस मालिक ने इतनी लाज रखी कि बीच में ये प्रेजेंस ऑफ माइंड है कि मैंने कहा अगर रुक गया सारे प्ले का नाश हो जाएगा।
आपका वैसे भी अंग्रेजी के बारे में विशेष टैलेंट है, आपने कई आइटम भी बना रखे हैं ऐसे अंग्रेजी वाले हैं, है ना?
मैंने बना है वो वो छैल गिलना जाएंगी क्या है थोड़ा सा स्टाइल
हाँ, तो जरा सुनाइएगा वो एक फिल्म बनी थी हरियाणा की छैल गैला जांगी, और खासकर जैसे चंद्रावल में जब रुंडा खुंडा की जोड़ी हिट हुई थी, तो उसके बाद जब छैल गैला जांगी आई तो उसमें धारे और प्यारे की जोड़ी हिट हुई थी।
वो अभी पहले
तो वो धारे जो छैल गैला जांगी में थे वो यही हैं, और उस छैल गैला जांगी को इंग्लिश वर्जन के साथ बना के कैसे बनाया, प्लीज सर।
पहले ओरिजिनल। मैं छैल गला जांगी बाजन दे मेरा नाड़ा, मैं छैल गला, मैं छैल गला जांगी बाजन दे मेरा नाड़ा, मैं छैल गला। और इसका स्टाइल है छैल गला छैल गेला जांगी बसंत मेरा नारा नारा नारा, मैं छैल गेला जांगी बाजन दे, ये दामन मेरा बारा दूर का जाना, दामन मेरा दामन मेरा बारा दूर का जाना, मैं छैल गेला मैं छे दामन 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 मेरा भारी भारी दूर का जाना। <laughs> तो ये ये अपने आप ही कुछ निकलता था उस वक्त जाना।
बहुत खूब, बहुत खूब। आपने जैसे अभिनय किया है, और मैं खासकर दर्शकों को बताऊं कि जो इनकी अभिनय की शैली है वो बिल्कुल हटके है हरियाणा के सभी कलाकारों से। सिर्फ चेहरे से नहीं, इनकी पूरी बॉडी काम करती है। जिस ढंग के ये लटके झटके लगाते हैं वो बहुत रेयर है। और ख़ासकर हमारे चैनल पे आप देखते रहते होंगे कि बहुत बार हरियाणवी चित्रहार में इनके गीत चलाते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बातचीत के बीच में एक छोटा सा ब्रेक लूँगा और आपको इन्हीं का अभिनय किया हुआ है ये गीत सुनाता हूँ।
रोहतक की रेवड़ी में सहारनपुर का आम, गाड़ी में मेरे गैल बैठ ले रे पहिया हो जादा।
मेरे वाड़ी की बर्फी तू पेड़ा मथुरा का, दोनों मिलके प्यार करांगे राजी हो जा राम।
आपने अभिनय करने के साथ साथ गीत लेखन भी किया है। आपने Haryanvi फिल्मों के गीत लिखे हैं और I think छोरा जाट का फिल्म का टाइटल सॉन्ग भी आपने लिखा था।
बिल्कुल।
वो लोग जो हरियाणा को आजकल बहुत जातीय नज़र से देखते हैं, जातिवाद के नज़र से देखते हैं, कलाकार ऐसे जातियों पे बायस नहीं होते। और अगर ऐसे कोई कलाकार हैं भी तो वो भी सीखें इनसे। शर्मा जी ने छोरा जाट फिल्म का टाइटल सॉन्ग लिखा है और कमाल की लाइनें लिखी थी। सर एक बार हमसे शेयर करें।
हाँ, छोरा जाट का मैं विशाल जी थे हीरो के उसमें, तो ये सिलसिला निकल लिया था, वहाँ से शुरू हुआ था। फिर धीरे धीरे मैं उन्नीस सौ छिहत्तर में यहाँ आ गया था। यहाँ मेरे को ये बहुत ही अच्छे कलाकार, मन से भी, तन से भी, आत्मा से भी, एक दूसरे के भाई से भी बढ़ के प्यार करने वाले, जैसे मैंने नाम लिया था रघुवेंद्र मलिक हैं, अरविंद जी हैं, भाल सिंह मिले। फिर हमारा ग्रुप बनता गया, बनता गया, बनता गया। और ये शुरुआत तो ये रुझान विशेष रूप से जब ये बहुरानी फिल्म बनी तो भाई रघुवेंद्र जी मेरे पास बावरे में रहा करता मैं, तो विद ड्रेस आ जाया करते शूटिंग से, लठ हाथ में लिए, कुर्ता पजामा, आज ये शूटिंग, सारी बातें रिपोर्ट दिया करते, आ जा।
अच्छा,
और इतना मेरे को कंपेल किया, मैंने कहा ऐसा है कि उस वक्त पाँच सौ रुपये शायद इनकी कोई बनाई थी सोसाइटी, संस्था बनाई थी।
संस्था बनाई थी इन लोगों ने, सोसाइटी।
मैंने कहा रघु भाई मेरे पास वो नहीं है और मेरा मतलब रुझान है, मैं सर्विस में हूँ, मैं बच्चों के माध्यम से करूँगा, बच्चों को नचाऊँगा तो खुद मैं नाचूंगा, कुछ वो मेरे को सिखाएंगे। तो ये मेरा रुझान की जो पहले आपने बात की थी, तो सबसे रुझान मेरा इस तरफ आने का रुझान तो पहले से हो गया था, जो मेरी मैंने बताया ना कि मैं हाँ मंच पे करता था, फिल्मों में आने के लिए इधर से मेरे को हाँ काफ़ी रोल निभाया ने, मित्र भाव था, हाँ भ्रातृत्व था वो, उसमें मैं ये करते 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 छैल गैला जाएंगी, छैल गाबरू आई, मारी धरती मारी माई, और ये चार पांच फिल्म का।
मंच पे आप काम करते थे, लेकिन फिल्मों में आने के लिए रघु रघुविंदर मलिक जी ने काफ़ी रोल निभाया। जो मित्र भाव था, और शायद उन्होंने आप में एक खास कला देखी थी, मारी धरती मार।
फिर छोरा जाट का विशाल जी ने दिल्ली में हैं, उन्होंने भी उठाया ये प्रोजेक्ट छोरा जाट का। तो उस वक्त कहने लगे जी टाइटल सॉन्ग चाहिए। उससे पहले मैंने गीत लिखे, हे नानी नानी बूंदियाँ पड़े मैं तो सारी भीज ली, सपने में साजन मेरी मेरे धोरे आया, बहुत घना शर्माई मैं वो कौन शर्माया, उस जुल्मी ने बेबे भींच ली, हे नानी नानी।
हम्म, ये गीत आपका लिखा हुआ है।
तो ये उस बहुत छोरा जाटका में दो गीत लिखे।
आप देख रहे हैं कि कितना मन से अभिनय करके ये गीत सुनाते हैं। तो कलाकार कोई भी काम करे, कोई भी कला करे, वो ऐसे ही डूब के करेगा तो उसमें भाव कमाल के आएंगे। ये गीतों में जो शब्द आए हैं वो शब्दों को कितने जी के अभी भी जो इन्होंने किया है, और आप समझिए अगर हम फॉर्मल शूटिंग करेंगे तो कितना कमाल करेंगे ये।
अरे
अगर ये बताने में ही इतना कमाल करते हैं तभी ये इतने अच्छे अच्छे शब्द लिख रहे हैं। और ये एक, एक धरोहर है सर, आपने जो ये हमारे एक फिल्म संस्कृति के गीतों को दी है, इस, इस ढंग से हमारे एक बहुत बड़ा योगदान है आपका ये।
हरविंदर जी, शत प्रतिशत आप बिल्कुल सही कह रहे हैं।
जी।
एक तो पहले कि कलाकार की ना कोई जात है ना कोई धर्म है, केवल जात है तो कला है, धर्म है तो कला है।
जी।
छोरा जाट का मैं दो गीत लिखे थे और बॉम्बे गया था मैं खुद टीम के, भाल सिंह, मैं और अरविंद जी। तो छोरा जाट के मैं करते करते वो कहने लगे, दिल्ली में हम गए थे, ओपी जैन जी को मैं नाम ज़रूर लूँगा, वो भी गीतकार हैं, बहुत बढ़िया लिखते हैं, मेरे छोटे भाई की तरह से हैं। हम बैठे थे सारे, उन्होंने भी एक दो पंक्तियाँ लिखी और मैंने कहा भी मैं तो अभी थोड़ा सा आपको कल या परसों तक जो ना, फिर कहने लगे ठीक है आप भी लिख लो और जैन साहब भी लिख लेते हैं। तो उन्होंने भी एक दो पंक्ति लिखी, मैंने भी लिखी मुखड़ा। तो वो इस तरह से लिखा, चौड़ी छाती, और ये हमारे हरियाणा, कोई मैं तारीफ नहीं कर रहा किसी की, चौड़ी छाती तो कोई भी कास्ट का मतलब उसकी मिल सकती है जिसका खुरना खुरना के ना माँ बाप अच्छे बॉडी हैं, तो वो चौड़ी छाती लंबी गेटी दोरे गात का, और दुनिया के में न्यारा दिखे ये छोरा जाट का, जैसे आप हैं।
Thank you, thank you, thank you.
<laughs> नहीं नहीं, मैं हकीकत बोल रहा हूँ, मैं कोई पंपिंग नहीं कर रहा हूँ।
जी,
ये ऊंचाई, ये शरीर, तो ये थी। इसको धुन भी हमने घर में बैठ के बनाई दुर्गा कॉलोनी। मेरी मिसेज डॉक्टर रमाकांता बड़ा योगदान किया करती, भाल सिंह और मैं घर में बैठ के जो ना जितनी भी फिल्में बनी घर में बैठ के उनकी धुनें बनानी, लिखते वहीं से बना के लेके जाया करते।
बेसिक धुन आप वहीं से बना के लेके जाते थे, मुंबई लेके जाते।
हाँ, कौशिक साहब हुआ करते, हाँ, और वेदपाल वर्मा जी हुआ करते, तो उनसे बैठ के हम किया करते थे।
जेपी कौशिक जी, जी जी।
तो वो कैसे बनाई फिर ये मैंने मेरे दिमाग में वैसे ही चलते फिरते मैंने डॉक्टर रमाकांता से बात की, मैंने कहा ऐसा है फिल्म बनेगी छोरा जाट का, और टाइटल सॉन्ग के लिए विशाल भाई ने और अरविंद जी ने कहा है, तो कहने लगी ठीक है। तो थोड़ा सा हिंट अब मैं नहीं है, लेकिन मेरे से बहुत पे मेजर दरियाव सिंह जी
हाँ जी, वो भी बड़े गुणी थे।
बड़े गुणी थे, मैं कहता हूँ बहुत गुणी थे, कई फिल्में की हैं मैंने उनको। और एक और बताऊँ, वो जितना मेरे को लाइक किया करते ना, पता नहीं उनके अंदर, देखो आप लोगों के अंदर, जनता के अंदर होती है देखने की आंखें, आर्ट उनके अंदर है, हम तो उछल कूद कर लेते हैं बस। तो उन उनसे भी मैंने किया, तो उन्होंने कहा जनार्दन ऐसा है कि देखो ये अन्यथाइया नहीं लेना कि भाई जाट का नाम है तो जाट में ये फलाना भी है, मैं कहा ना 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 ऐसी कोई बात नहीं है। तो उन्होंने थोड़ा सा सुझाया मेरे को कि चौड़ी छाती हो, लंबी घेटी हो, हैं, और अच्छा ठुका हुआ शरीर। उसी वक्त मेरे दिमाग मैं कहा चौड़ी छाती लंबी घेटी, चौड़ी छाती लंबी घेटी, दोहरे गात का, और दुनिया के माँ न्यारा दिखे छोरा जाट का। चौड़ी छाती लंबी घेटी, चौड़ी छाती लंबी घेटी, दोहरे गात का, दुनिया के माँ न्यारा दिखे छोरा जाट का। रे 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 यो से छोरा जाट का, रे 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 यो से छोरा जाट का। धरती अंबर थर थर कापे इसके जोर के आगे, धरती अंबर थर थर कापे इसके जोर के आगे, शेर जाबड़े मांद में अपनी हाथी बन में भागे, छोरा रोब ना माने टूंडे लाठ का, यो से छोरा जाट का, रे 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 यो से छोरा जाट का। तो ये गाना वो टाइटल सॉन्ग लिया था।
अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है। आपका जो अंदाज है, आपका अभिनय का अंदाज है, नरेशन का जो अंदाज है, आपके शब्दों का जो चुनाव है, अपने अपने आप एक इंस्टीट्यूट है। आप हमारी एक सलाह भी है आपसे, हम चाहेंगे कि आप ये अभिनय करने के तरीके, लेखन का तरीका हमारे चैनल पे लोगों को सिखाइएगा।
क्योंकि ये हमारा चैनल लाखों करोड़ों लोगों तक जाता है। मुझे लग रहा है कि बहुत सारे बच्चे सीख सकते हैं। मैं चाहता हूं कि आपका जो अनुभव है, इतना लंबा समय रहा है, उस अनुभव को हम लाखों करोड़ों बच्चों पर बांटें और हम ऐसे संजो देंगे कि पीढ़ी दर पीढ़ी ये काम आएगा।
जी हरमेश जी,
क्योंकि जो आपका काम है वो रेयर है, जो अंदाज है आपका वो रेयर है, आपके जो हाथ हिलते हैं वो बड़े तरीके से हिलते हैं, हर बात को कहते हुए हिलते हैं, बताना नहीं पड़ता आपको। <laughs> तो ये सिखाने की ये ये JANARDAN SHARMA क्लासेज या इसको कहें जॉर्डी क्लासेज, वो हम करने को तैयार हैं।
ये हरविंदर जी आपके अंदर जो कलाकार बैठा है, कलाकार को कैसे प्रोत्साहित करना, ये वो अंदर का कलाकार बोल रहा है।
हमने भी ये कहीं ना कहीं आपकी संगत में रह के सीखा है।
<laughs>
हम आपके स्टूडेंट रहे हैं और आपकी संगत में ही हमने कुछ धारण किया है।
ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है, आप जैसे स्टूडेंट मिले, छोटे भाई मिले, तो ये मेरे लिए सौभाग्य की बात है। आप जिस मुकाम पर बैठे हो, जिस ऊंचाइयों को छुआ आपने, और आपकी एक बात मुझे बहुत अच्छी लगी है, और मैं अंतिम जब लेके जाएंगे ना, झूलता हुआ जाऊंगा चार कंधों पर, एक दो बात कहूँगा यहाँ, तब तक मुझे आपकी वो बात याद रहेगी। आपने कहा मैंने बॉम्बे में करके देख लिया, चंडीगढ़ में करके देख लिया, क्यों ना मैं मेरे हरियाणा, मेरे रोहतक में वो चीज़ जो बॉम्बे में वो यहाँ लेके आऊँ।
जी,
ये सबसे बड़ी मेरे को आपकी बहुत अच्छी बात लगी।
हम वो करने की कोशिश भी कर रहे हैं सर, और हमने गीत में भी ये बात कही थी, बम्बई ने ठाके रोहतक में, तो हमने बहुत ढंग से बम्बई को ठाके रोहतक में धरा है।
हाँ रोज, हाँ हाँ
मुद्दा ये था कि जो दुनिया में सीखा है, क्यों ना हम अपने लोगों को से जोड़ के उस चीज़ को भी आगे लाएं और आगे दें उसमें, और उसमें काफ़ी हद तक कामयाबी है कि आज हरियाणा में ये माहौल बना है, जो हाँ बहुत तरीके से जो काम हो रहा है, हम उसमें अपना रोल निभा रहे हैं।
वो दें दें, वो आप दे रहे हैं, बहुत दे रहे हैं आप, बिल्कुल निभा रहे हैं और परफेक्टली निभा रहे हैं। आत्मा और मन से दोनों का सामंजस्य से, शरीर से, तीनों मन से, कर्म से और वचन से आप ये निभा रहे हैं।
सर, आपने एक लंबी पारी खेली है कला के क्षेत्र में। गुरु शिष्या की जो परंपरा रही है, जो भाव रहा है, वो कैसा बदलाव आज आप महसूस करते हैं कलाकारों के बीच में?
आज के उसमें और कल के उसमें मेरे को जो अंतर लगा है ना, वो ये लगा है कि एक तो पहले शिक्षा जगत में हमने गुरुओं के पैर आज भी छो छुए हैं। मेरे गुरुजी भाई पिताश्री पी ए शर्मा जी डेथ हो गई, राहुल हैं उनके बेटे, मेरे भतीजे जो कि डायरेक्टर हैं अपने एम डी ओ में यू आई टी के। वो हम जाते जाते एक ही मंत्र दे के गए थे, हनुमान जी का है वो, काज की बड़ देवन के तुम वीर महाप्रभु देख विचारो, कौन संकट हम गरीब को जो तुम सोनी जाते टारो, बेगी हरो हनुमान महाप्रभु जो कुछ संकट होए हमारो, को नहीं जानत है जग में कभी संकट मोचन नाम तिहारो। तो गुरु तो ऐसा है कि पूरा जग जानना चाहिए उसको, और जो स्टूडेंट है गुरु की तो दिमाग में हर वक्त बस बसा रहना चाहिए।
वो जाते जाते भी ये ले गए। लेकिन आज के बच्चों को किसी तरह की, मैं समझता हूँ कि वो सिर्फ इस चकाचौंध में इतने घुल मिल गए हैं कि कौन बराबर में खड़ा है, कौन गुरु खड़ा है, कहाँ बैठा है, कहाँ नीचे है, कहाँ ऊपर है। मेरे ख्याल से बहुत कम बच्चे ऐसे हैं, आप जैसे हैं, आपकी पीढ़ी तक हैं और, और थोड़ा सा इधर आ जाओ उस पीढ़ी, लेकिन पिछले मैं समझ दस साल का अरसा लगा लो, ये या इतने, ये जो पंजीरी आ रही है, ये जो बच्चे आ रहे हैं, इनके मन में जो चकाचौंध है वो हैवी है।
जी,
और जो घर में माँ बाप हैं, गुरुजन हैं, उनके प्रति कुछ लगाव जो है ना, आदर जो है ना, वो घटा है।
अभी अभी जो गुरु शिष्य परंपरा पे, गुरु शिष्य के भाव पे जो, जो सर ने कहा है वो ध्यान देने की बात है, खासकर उन नए नौजवान बच्चों से, क्योंकि गुरु से आप किसी न किसी रूप से गुण धारण करते हैं, तो आप उसके लिए गुरु दक्षिणा के रूप में सिर्फ आदर ही दें तो बहुत है, लेकिन ज़्यादातर हरियाणा के खासकर नए वर्ग के जो कलाकार हैं वो गुरु की गोभी खोदने में ज़्यादा बिजी रहते हैं, और उससे उनको लगता है कि अगर हम गुरु को छोटा कर देंगे तो शायद हमारा नाम बड़ा हो जाएगा। बहुत बड़ा वर्ग है जो इसी में बिजी रहता है, उनके लिए सीखने की बात है कि वो ये भाव जिससे आपने गुण कुछ परसेंट भी अगर धारण किया है तो उसके प्रति आप धन्यवादी अपनी बोली से, भाषा से, अपने व्यवहार से रह सकते हैं। सर, आपकी इस लंबी पारी में कुछ ऐसा है जो छूट गया है, जो आपको लगता है कि अभी करना बाकी है?
हरविंदर जी, मेरी उम्र को देखते हुए, और अभी मेरी लास्ट फिल्म थी दुश्मन, और अभी एक और है वेद प्रकाश जी बना रहे हैं, तो देखो सेटिस्फैक्शन तो मरते दम तक होती नहीं है, कितना ही कुछ कर लो आप। और जब आप मन से आत्मा से ये मान लो कि I am satisfied, आपको सब कुछ मिल गया है। तो जो कुछ करने की है वो तो आप जैसे प्रोड्यूसर डायरेक्टर जो करवाएंगे वो आज भी करने के लिए तैयार हैं।
हम आपसे चैनल के ऊपर बच्चों को अभिनय सिखाने की क्लासेस करवाना चाहेंगे,
जो आदेश आप करेंगे, जो भी ड्यूटी आप,
गुजारिश करेंगे। आप बड़े हैं, आपसे हम आदेश नहीं करेंगे, गुजारिश करेंगे, आप अपना समय निकालिएगा। हरियाणा के बच्चों को अभिनय के मामले में, लेखन के मामले में अपने अनुभव से सिखाने की आप क्लासेस लीजिएगा। हम आपको प्लेटफॉर्म देने को तैयार हैं, आप उसके लिए समय निकालिएगा।
हरविंदर जी, इसके लिए तो मैं आपका मन से आत्मा से आभार व्यक्त करता हूँ। लेकिन इसके साथ एक बात और भी कहता हूँ कि आज का जो परिवेश है, आज का जो वातावरण है, अगर हम अपने बच्चों की मानकर चलेंगे तो वृद्धाश्रम में नहीं जाएंगे, उनके साथ रहेंगे, वो हमारी सेवा करेंगे और हमारा आशीर्वाद वरदहस्त उनके सिर पर रहेगा। तो मेरा ये मानना है कि आज के बदलते परिवेश में अपने बच्चों का, अपने छोटे भाइयों का सहयोग हमें चाहिए। हमने कर लिया जो कुछ करना था, अब स्थिति के अनुसार, शरीर के अनुसार, मन के अनुसार, क्योंकि पांचों कर्मेंद्रियां, पांचों ज्ञानेंद्रियां धीरे धीरे स्थिर हो रही हैं और इन उस स्थिरता पे जो लेप लगाएंगे वो छोटे भाई लगाएंगे।
हम पूरी तरह से तैयार हैं आपके इस टैलेंट को उसी लेवल पे बरकरार रखने के लिए, क्योंकि जो अभी भी हमने जो ग्लिम्स देखे हैं उसमें कोई करंट मिस नहीं हुआ है आपका।
धन्यवाद।
हाँ, आपके चेहरे पे भी वही भाव आते हैं, आपकी बॉडी लैंग्वेज में भी ये आते हैं। हमारे चैनल पे बार बार Haryanvi फिल्मों के गीत पर आपको मनोरंजन इनके अभिनय से मिलता ही रहता है और हमारी कोशिश रहेगी कि इनके टैलेंट को बार बार हर विधा में आपके सामने रखें। तो आज का प्रोग्राम यहीं तक। सर, आपने समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर कभी फिर से बुलाऊंगा आपको और किस इसके बहुत सारे टॉपिक हैं हरियाणवी सिनेमा के इतिहास पे, हरियाणवी सिनेमा के तब और अब पे फिर से बात करेंगे, लेकिन क्योंकि समय का अभाव है इसलिए आज की मुलाकात यहीं तक।
धन्यवाद।
तो ये थी आज की मुलाकात हरियाणा के महान कलाकार JANARDAN SHARMA उर्फ जॉर्डी जी के साथ। तो फिर मिलेंगे हरियाणा की एक और हस्ती के साथ, तब तक नमस्कार।
नमस्कार।
MHARI MATTI MHARE LOG, MHARI MATTI MHARE LOG।